हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra ki rasoi रसोई में। तो आज देखिए गाइस, इस समय रक, मतलब Raksha Bandhan है, तो आप लोगों को हैप्पी Raksha Bandhan. Raksha Bandhan के लिए हम ले करके आए हैं एक साथ तीन तीन मिठाइयाँ। दो मिठाइयाँ आपकी ऐसी हैं जो आप पाँच से दस मिनट में बना करके तैयार कर लेंगे। और लास्ट की मिठाई भी देखना ना भूलें, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी है और बिल्कुल कुछ भी इसमें पैसा नहीं लगना है, बहुत अच्छे से जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं अपनी मिठाइयाँ कि हम ऐसी कौन सी शुद्ध मिठाइयाँ अपने घर में बना करके खिला सकते हैं अपने भाइयों को। तो चलिए दिखाते हैं आपको मिठाइयाँ आज की। तो ये देखिए, पहली मिठाई हमारी है इस तरह की, देखिए डबल लेयर बर्फ़ी, जो कि बहुत अच्छी, बहुत यम्मी लगती है। जैसे कि छोटे भाई बहनों को चॉकलेट की बर्फ़ी बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए सॉफ्ट कितनी है, कितनी यम्मी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कि इस बर्फ़ी को हम करने कैसे बनाया है। देखिए इस बर्फ़ी में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से छः मिनट लगेगा, इससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए हमने ले लिया है एक कप दूध पाउडर, ये देख सकते हैं। और देखिए एक कप लेंगे हम इसी में सेम पानी, ये देखिए इसको हम घोल लेंगे। तो ये देख सकते हैं एक कप अगर देखा जाए, खाने वाली स्पून अगर देखी जाए तो तीन से चार बड़े स्पून है, बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि छोटा कप है हमारा ये। तो इसको हम एक कप पानी से घोल लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देख सकते हैं। ये अच्छे से लंग्स फ्री बैटर बनाना है और अगर थोड़ा बहुत लंग्स रह भी जाते हैं तो ये आगे जो प्रोसेस हम करेंगे ना वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखिए अब क्या लेना है, दो कप हमें लेना है डेसिकेटेड नारियल, ठीक है। दो कप डेसिकेटेड नारियल लेना क्योंकि एक कप दूध था ना, तो उसी हिसाब से एक कप चीनी ले लेनी है पहले। देख लीजिए चीनी मिक्स कर देंगे इसको। और अब देखिए क्या करना है, घी ऐड कर देंगे इसमें, क्योंकि देखिए दूध पाउडर में तो कोई घी मतलब मॉइस्चर वगैरह घी वगैरह नहीं होता है, तो इसलिए हमने दो स्पून के करीब घी ऐड कर दिया है। और अब इसे हम पका लेंगे। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए इसे अच्छे से पकाना है हमको। ये देखिए, और गाइस इतने से ही सामान से आपकी कम से कम एक केजी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी, ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये देखिए इस तरह से पकाएंगे। देखिए दूध पाउडर डालने से बहुत जल्दी थिक होने लगता है हमारा जो दूध पाउडर है वो बहुत जल्दी थिक कंसिस्टेंसी होने लगती है उसकी। तो ये देख सकते हैं इस तरह से। ये देखिए अब ये डेसिकेटेड नारियल ले लिया है दो कप, अब इसे हम मिक्स कर देंगे। ये दो कप थोड़ा सा बड़ा था, ठीक है। आप एक बाउल या कटोरी कुछ भी सेट कर लें, उसी बाउल से आप जो कुछ लेना है लीजिए। देखिए अगर आप एक कप नारियल लेते हैं तो हाफ कप दूध और हाफ कप पानी आपको मिक्स करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो ये देखिए हमने दो कप लिया हुआ है डेसिकेटेड नारियल। तो हमने एक कप दूध और एक कप पानी लिया हुआ है। अब इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए मार्केट से जब हम मिठाइयाँ वगैरह ले करके आते हैं ना, तो उसमें कंफर्म नहीं होता है कि ये हमारी मिठाई कैसी है, शुद्ध है या अशुद्ध है या मिक्स की हुई है, क्योंकि बहुत सारे लोग मिठाइयों में आलू है, अरबी है, ये चीज़ें मिक्स कर देते हैं, हमें पता नहीं चलता है। तो वो जो कि हमारे हेल्थ के लिए भी गड़बड़ कर जाती हैं। जैसे आलू और अरबी अगर किसी ने ऐड कर दिया तब तो कोई बात नहीं, लेकिन और चीज़ें ऐड कर दी जाती हैं, गलत चीज़ें, तो वो चीज़ ना ऐड करें इसलिए। तो देखिए आप इस तरह से देखिए, बस कुछ नहीं करना, इसको कुक करना है और थोड़ा सा बैटर अलग निकाल कर रख लेंगे हम इस तरह से। वो पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, इसको इस तरह से गोली बनाएंगे। तो देखिए ये अच्छे से गोली बन चुकी है हमारी। तो अब हम क्या करेंगे, इस बैटर को हाफ हाफ डिवाइड करेंगे। तो हाफ पहले हमने सफ़ेद वाला लिया है बैटर, उसको हाफ इस लेयर बिछा देंगे इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए गाइस, बस वाइट वाली लेयर हम इसको पहले बिछा देंगे और एक कटोरी ले लेंगे बाउल, उसको हम इस तरह से बढ़िया सा चिकना कर देंगे। अब दूसरे बाउल में हम कोको पाउडर डालेंगे और उसमें हम थोड़ा सा दूध या पानी आप जो भी डालना चाहें, तो हमने थोड़ा सा दूध ऐड कर दिया है पानी की जगह पर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अपना जो बैटर हाफ बचा रखा है उसमें हम जा कर के डाल देंगे। ये देखिए मिक्स कर दिया है, ये देखिए सारा मिक्स कर लेंगे। अब देखिए इसमें हमने थोड़ा सा दूध डाला है तो इसको हमें थोड़ा सा पकाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसमें हमने दूध ऐड किया हुआ है, थोड़ा सा ही ऐड किया है मगर ऐड किया है। तो वो क्या होगा ना कि ड्राई होगा अच्छे से। तो इसको इस तरह से हम छुटाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे कि सारा पाउडर सारा मतलब एक ही जैसा डो हो जाए, इसलिए। तो इसे भी पकाने में टाइम नहीं लगेगा क्योंकि दूध बिल्कुल थोड़ा सा ही डाला है, दो मिनट लगेगा। देखिए थोड़ा सा लिक्विड हो गया है पकाने से। और अब देखिए इसी तरह से हम इसे पका लेंगे और ये थिक हो जाएगा। फिर हम ये देखिए थिक होने लगा है, ये देखिए अब इसको भी देख लेंगे उसी तरह से, क्योंकि इसमें हमने पानी ऐड, दूध ऐड किया था, इसकी वजह से ये थिक, फिर से इसकी कंसिस्टेंसी चेक करेंगे। तो बस उसी तरह से गोली सी बनने लगे, आप समझ लीजिएगा कि आपका डो हो चुका है और उसी के ऊपर जा करके आप फैला दीजिएगा। देख सकते हैं ये अच्छे से गोली बन रही है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे और चलिए अब फटाफट से वाइट वाले पार्ट पर इसे फैला देते हैं। ये देख सकते हैं। एक बात और गाइस, ये मिठाई बिल्कुल चूई नहीं होगी, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं करेगी, बहुत अच्छी अच्छे फ्लेवर में बनेगी। और दूध अगर नहीं भी है आपके यहाँ तब भी बन जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं। बस दूध पाउडर आप थोड़ा सा ले आइए। ये देखिए गाइस, अब इसे क्या करेंगे, हल्का सा ग्रीस कर दिया है बाउल को और इस तरह से टैप करते हुए हम अच्छे से फैला देंगे। ये देख सकते हैं, ये देखिए अब हम इसे क्या करेंगे, कट करेंगे। तो देखिए बराबर कर लेंगे जिससे कि ये अच्छे से कट हो जाएगा। ये देख सकते हैं, ये देखिएगा अच्छे से कट कर लेंगे और कट करने के बाद में हम पीसेस देख सकते हैं आप लोग कि कैसी हो गई हैं। एकदम साफ स्मूथ निकल कर आ गई है पीस। तो इसी तरह से आप बना सकते हैं नारियल की डबल लेयर बर्फ़ी घर में ही। आप देखिए हमने चॉकलेट पाउडर लिया हुआ, आप आपका जो इच्छा हो आप वो कलर ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं, आप इसमें कुछ और फ्लेवर देना चाहते हैं वो भी दे सकते हैं। तो बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी रेसिपी बन करके तैयार हो गई है। देखिए डबल लेयर बर्फ़ी, ये देखिए गाइस। चलिए अब दूसरी चीज़ें देखते हैं, मतलब दूसरा दूसरी ट्रिक देखते हैं। दूसरी जो रेसिपी है ये देखिए सॉफ्ट कितनी है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल चूई नहीं होगी। चलिए अब दूसरी अपनी रेसिपी देख लेते हैं जो कि है हमारी टॉफ़ियों की, टॉफ़ियों से बनी मिठाई। देखिए बच्चों को टॉफ़ी का फ्लेवर वगैरह बहुत पसंद आता है, ये देख सकते हैं गाइस। ये देखिए सिर्फ और सिर्फ आठ टॉफ़ियों से हम बनाएंगे बहुत अच्छी सी मिठाई। तो ये देख सकते हैं बहुत टेस्टी, बहुत अच्छी बनने वाली है मिठाई हमारी। तो चलिए इसे भी हम बनाना शुरू कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए आप देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, इतना टेस्टी है। तो ये आठ और टॉफ़ियाँ ले ली हैं हमने। अब इन टॉफ़ियों को क्या करेंगे, हम करेंगे ओपन। ये देख सकते हैं सारी टॉफ़ियों को हम ओपन कर लेंगे अच्छे से, ये देखिए। और अब हम क्या करेंगे, एक बाउल ले लेंगे दूध, फुल फैट मिल्क लेना है हमको और कुछ नहीं, एक ही बाउल लेना है। देखिए ऊपर की मलाई थी वो भी हमने डाल दी है। और बस इसे अब हम मिक्स कर लेंगे और कुछ भी नहीं करना है। देखिए अब कोई भी चीज़ ज़रूरत नहीं है, पहले इसे मिक्स करेंगे, फिर देखिए क्या करना है, अच्छे से मेल्ट हो जाती है, फिर दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, बच्चों को ना टॉफ़ी का जो फ्लेवर होता है वो बहुत टेस्टी लगता है, बहुत यम्मी लगता है। इसी वजह से हमने टॉफ़ी ली है। तो देखिए अब डाल देंगे हाफ बाउल चीनी। देखिए हाफ बाउल चीनी इसलिए हमने ऐड करी है क्योंकि जो बच्चे होते हैं, मतलब टॉफ़ी तो वैसे भी मीठी होती है और बच्चों को टॉफ़ी का फ्लेवर अच्छा होता है लगता है। तब देखिए अब इसमें हम डाल देंगे डेसिकेटेड नारियल। तो एक बाउल हमने डेसिकेटेड नारियल ऐड कर दिया है। देखिए जिस बाउल से हमने नारियल ऐड किया है उसी बाउल से हमने चीनी ली थी हाफ बाउल, और टॉफ़ियाँ, और उसी बाउल से हमने दूध, तो एक ही बाउल से लिया था। अब ये देखिए इसमें हम पाँच से छः स्पून डालेंगे दूध पाउडर, जिससे कि थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर आए। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से मिक्स करेंगे। एक बात और, अगर ये आपकी दूध पाउडर में मिक्स गांठें पड़ जाती हैं तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप आसानी से इसे हटा भी सकते हैं। जैसे जैसे ये कुक होता जाएगा, बर्फ़ी वाली कंसिस्टेंसी पे पहुंचता जाएगा, वैसे ही ये आसानी से हमारा इसकी जो गांठें हैं ना वो हटती जाएंगी, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो जिस तरह से पके पकाते जाएंगे आप उस तरह से हटते जाएंगे। अभी देखिएगा, ये देखिए, तो अब इसमें हम घी डाल देंगे। हमारा पक चुका है अच्छे से। एक स्पून घी डाल देंगे जिससे थोड़ा सा साइन आए हमारी बर्फी में। ये देख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए गाइस, हमने अपनी टॉफ़ी से बर्फ़ी बनाकर देख लेंगे। इस तरह से देखिए एक स्पून में निकाल कर रख देंगे, हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे और इसको चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। अगर चलाना आपने छोड़ दिया तो ये तली में चिपक जाएगा, क्योंकि तली बहुत ज़्यादा गर्म होती है बर्तन की, क्योंकि हैवी बॉटम का बर्तन लेते हैं। हर mithai कोई भी बनाए आप हैवी बॉटम का ही लें। तो देखिए अच्छे से ये चिपक नहीं रहा है हमारी उंगलियों में, अच्छे से बन चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसी तरह से इसको हल्का सा ठंडा कर लेंगे। उसके बाद ग्रीस लगी हुई थाली में इसको सेट कर देंगे। देखिए थोड़ा प्रॉपर अच्छे से भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारा हमारा जो नेक्स्ट चैनल चैनल है उस पर हम सिर्फ और सिर्फ मिठाइयाँ बनाना ही बताते हैं और कोई चीज़ नहीं बताते हैं। तो अगर आप लोगों को मिठाइयाँ बनाना पसंद है, देखना अच्छा लगता है, तो आप उस चैनल पर जा कर के देख सकते हैं, chhaya mishra ki rasoi sweets पर। तो ये देखिए चांदी का वर्क हाथ पे चिपक जाएगा, इसलिए हाथ से नहीं लगाएंगे, इस तरह से हम लगाएंगे, सीधे अपनी बर्फी पर चिपका देंगे। तो ये देखिए अच्छे से चिपक गई है। और अब देखिए इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और ये अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो इसको अब हम कट करके अलग करते हैं। ये देखिए गाइस, ये देखिए हमारे काटने से ही आपको समझ में आ गया होगा कि कितने अच्छे से ये कट रहा है और एकदम सॉफ्ट है, कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए इस तरह से कट कर लेते हैं। और ये देखिए सारी पीसेस हमारी कट हो चुकी हैं और अच्छे से निकल भी गई है, आप देख ही सकते हैं। और ये देखिए सर्व करते हैं। और ये देखिए कितना अच्छे से मैश हो रही है, एकदम अच्छे से बनकर तैयार हो गई हमारी ये मिठाई। नेक्स्ट चलिए देख लेते हैं। नेक्स्ट मिठाई जो हम ले करके आए वो भी बहुत टेस्टी और बहुत ही यम्मी है। अगर हमारी ये मिठाई अच्छी लगी तो इसको भी बताइएगा। तो चलिए आज हम बनाते हैं चावल की मिठाई, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी। तो ये देखिए डेढ़ बाउल हमने चावल ले लिया है, चावल का आटा, सॉरी चावल का आटा ले लिया है। अब देखिए करना क्या है, तो ये देख सकते हैं, ये ये देखिएगा। अब हम क्या करेंगे, एक बाउल जो चावल का आटा लिया था उसको अलग हटा देंगे और ये ले लेंगे हम पानी, सिंपल पानी लेना है, ये देख सकते हैं। तो एक डेढ़ बाउल हमने चावल का आटा लिया है, डेढ़ बाउल हम पानी ले लेंगे और एक बाउल डाल देंगे इसमें चीनी। बस इसे मेल्ट करेंगे, चाशनी नहीं बनानी है हमको, सिर्फ और सिर्फ मेल्ट करना है, ये देख सकते हैं। और ये मिठाई बहुत अच्छी मिठाई बनती है। अब इसमें इलायची कूट कर डाल देंगे हम अच्छे से, तो ये चाशनी बन जाएगी। अब ये देखिए चीनी मेल्ट हो चुकी है अच्छे से। तो हम क्या करेंगे, अपना जो चावल का आटा था वो हम डाल देंगे डेढ़ कटोरी।
ये देखिए, ये देख सकते हैं, डेढ़ कटोरी आटा लिया था। सॉरी गाइस, बताना भूल गए कि एक बाउल चावल का आटा था और एक बाउल सिंपल जो आप आटा खाते हैं बाइंडिंग के लिए, वही हमने ऐड किया था। ये देख सकते हैं, इस तरह से अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से बना लेंगे। अभी आपको लग रहा होगा कि थोड़ा सा चिपचिपा गीला सा, लेकिन ये कुछ नहीं है, सारा का सारा सूख जाएगा अच्छे से। अब ये देखिए, इसको हमने डाल देना है घी दो से तीन स्पून। अब इसे मिक्स करेंगे अच्छे से ताकि इसमें स्मूथनेस आ जाए और जो मिठाई बना रहे हैं वो अच्छे से खस्ता और क्रिस्पी बने। ये देख सकते हैं, इस तरह से मिक्स करते हुए अब हम क्या करेंगे, इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए ढक करके थोड़ा सा। ये देखिए, ये देखिए, इस तरह से कवर करके रख देंगे अच्छे से। कवर करने के बाद देखिए तब तक हम दूसरी चीज़ बना लेते हैं डो भरने के लिए। तो ये देखिए, दूध मिल्क पाउडर ले लिया है हाफ बाउल, इसमें हम दूध डाल देंगे हाफ बाउल। ये देखिए, ज़्यादा नहीं डालेंगे, हाफ ही बाउल डाल देंगे। ये देखिए, अब इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, इस तरह से हम अच्छे से गांठ फ्री बनाकर तैयार कर लेंगे, इसमें गांठें नहीं रहनी चाहिए। और एक बात, ये सिंपल दूध है नॉर्मल, अगर आप गुनगुने दूध में डालते हो ना तो इसकी गांठें ज़रूर बन जाती हैं दूध पाउडर के, इसलिए हमने सिंपल सादा दूध लिया हुआ। आप देखिए अच्छे से घोल बनकर तैयार हो गया है, ये देख सकते हैं। और अब क्या करेंगे, हम इसमें पीस पीसी हुई शुगर डाल देंगे दो स्पून के करीब, ये देखिए। और एक बात, इलायची हमने इस शुगर में पीस रखी है, ये देख सकते हैं चीनी में। तो इसे क्या करेंगे, मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद देखिए क्या करना है, ये देखिए इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए गाइस, अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम पकाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें इसका मावे का मावे की तरह टेक्सचर चाहिए। तो या तो आप पका लीजिए या फिर आप डेसिकेटेड नारियल डाल लीजिए। तो फिलहाल अभी हम डेसिकेटेड नारियल दो स्पून डाल रहे हैं और इसे भी मिक्स कर लेंगे क्योंकि हमको फीलिंग बनानी है। तो ये देखिए डेसिकेटेड नारियल भी ऐड कर लिया। देखिए इसमें अगर आप डेसिकेटेड नारियल नहीं भी डालना चाहते ना तो आप हटा सकते हैं। और ये ब्लैक ब्लैक सा आपको जो दिखा होगा वो हमारी इलायची है, ठीक है। अब इसे हम पका लेंगे, देखिए इस तरह से, तो ये एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम पका लेंगे इसको, ये देख सकते हैं गाइस। तो ये अभी देखिएगा, देखते देखते बिल्कुल अच्छे से बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाएगा। ये देख सकते हैं ये डो के फॉर्म में आ चुका है। अब देखिए इसको, ये पूरा का पूरा मावा बन चुका है। तो ये हमने ट्विस्ट दिया है थोड़ा सा, ठीक है। वैसे तो ये क्या होता है कि सिंपल सा बनता है, बस चावल का आटा इस तरह से पका लिया और उसकी गोल गोल बनाने लगे, लेकिन नहीं, हमने इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट दिया है। ट्विस्ट ये है कि इसमें हम फिलिंग करेंगे।
तो ये देख सकते हैं, अभी गर्म है, ठंडा नहीं हुआ है पूरी तरह से। और अब इसे हम हाथ से मसल मसल कर एकदम स्मूथ बना लेंगे। ये देख सकते हैं, स्मूथ और डो के फॉर्म में हम बना लेंगे इसको, जिससे कि थोड़ा सा काम करने में आसानी हो। ये देख सकते हैं, हल्का सा घी ले लेंगे और इस पर लगा देंगे। ये देखिए गाइस, ये देखिए अभी देखिए डो के फॉर्म में आ चुका है, जो पैन में लगा था वो भी हमारा छुट कर आ चुका है अच्छे से। और अब हम क्या करेंगे, इसको ढक करके, देखिए ढक ढक कर ही रखना है बराबर। अगर आप ढक कर नहीं रखेंगे ना तो ये सूख जाएगा। तो देखिए ये हमने रख दिया है, ये थोड़े से तिल ले लिए हैं। और अब देखिए इसे हम छोटी सी बॉल बना लेंगे, मतलब नींबू के आकार से थोड़ा सा बड़ा लोई ले लेंगे। और अब इसे हम इस तरह से गोल चपटा करते हुए और इस तरह से देखिए होल बनाते हुए इसमें जैसे हम कच, पूरी कचौरियों को भरते हैं ना, बस उसी तरह से हमें स्टफिंग करनी है। तो जितना आपके एक बार में आ जाए उतना ले लीजिए और उसे अच्छे से कवर कर दीजिए। तो बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी इसको कवर करने में, बहुत जल्दी बहुत आसानी से ये कवर हो जाएगा। ये देख सकते हैं। और अब इसे स्मूथ गोली बनानी है। ये देखिए, ये देखिए आप इसे एक तरह से चावल के आटे की मीठी कचौरी भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए आप तिल पर रखेंगे और इस तरह से फ्लैट कर देंगे ताकि तिल इस पर अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए भाई, ये देखिए बनकर तैयार हो गई है हमारी अच्छी सी मिठाई। ये देखिए इसी तरह से सारी की सारी मिठाई बना लेंगे। अब आप सोच सकते हैं कि इसमें कितना ही पैसा लगा होगा। अगर आप भरने फिलिंग नहीं करना चाहते तो आप फिलिंग ना भी करें। और ये बिहार की बहुत प्रसिद्ध मिठाई है, बहुत अच्छी मिठाई है। मतलब कोई भी त्यौहार वगैरह होता है तो वहाँ पर ये मिठाई बहुत ज़्यादा बनती है। तो ये देखिए इस तरह से सारे के सारे बना लेंगे, ये देख सकते हैं। और कुछ नहीं करना है, बस इस तरह से रखना है, उंगलियों से या गदेली से इस तरह से दबा देना है, प्रेस कर देना है। सारे के सारे तिल इस पर चिपक जाएंगे और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए सारे के सारे बन करके तैयार हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से देखिए सारे बन चुके हैं। अब हमें क्या करना है, अब हम अपने चलेंगे कढ़ाई के पास। तो देखिए बिल्कुल भी ये फूटे टूटे चिटकेंगे बिल्कुल भी नहीं, बहुत अच्छे से ये रेसिपी बन करके हमारी तैयार हो जाएगी। ये देखिए गाइस हमने ऑयल में डाल दिया है एक एक करके। अब जितने ऑयल में आ जाएं अच्छे से कि आपको रोटेट करते बने, बस उतने ही आपको ऐड करने हैं, ज़्यादा इससे नहीं ऐड करने हैं। अगर ज़्यादा आप ऐड कर दोगे तो ये टूट जाएंगे, क्योंकि हमको हमारे अच्छे से नहीं बनेंगे। तो इनको इस तरह से हल्की आंच पर फ्राई करेंगे और धीमी धीमी देखिए एक स्पून लेंगे और धीमे से इसको पलट देंगे। देखिए दो से तीन मिनट बाद ही आप पलटिएगा, नहीं तो ये टूट जाएंगे क्योंकि चावल से बने हैं, सॉफ्ट बहुत होते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आप पलट लेंगे। एक बार ऊपर की हल्की सी लेयर जो सिक जाती है ना, उसके आप बाद आप पलटिए कितना भी, फिर ये जलेंगे नहीं, टूटेंगे नहीं। तो आप देख सकते हैं। तो देखिए बहन, देखिए हमारे यहाँ तो इसको अहरसा बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं वो बताइएगा। तो इस तरह से हम सेक लेंगे इस मिठाई को। देखिए और बन करके तैयार हो जाएगी यम्मी टेस्टी सी हमारी ये मिठाई। ये देखिए इस तरह से सिक चुकी है और अब हम धीरे धीरे से निकाल लेंगे। इस तरह से स्ट्रेनर में निकालेंगे, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो हमारा नीचे की तरफ ड्रेन हो जाएगा, निकल जाएगा। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से करने पर तो देख सकते हैं आप लोग कि हमारी मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है। इसी तरह से हम सारे बैचेस सेक लेंगे। ये देख सकते हैं, ये देखिए इसी तरह से हम दूसरे बैच भी सेक लेंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं सेकना है, स्लो फ्लेम पर सेकना है। आप ये देखिए हमारी मिठाई बन करके तैयार हो गई है। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो प्लीज़, ये सारी मिठाइयाँ अगर अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share करिएगा और बताइएगा कमेंट करके कि ये हमारी मिठाइयाँ आप लोगों को कैसी लगी। तो ये देख सकते हैं। तो ये सारी मिठाइयाँ Raksha Bandhan पर बना करके आप तैयार करिए अच्छे से और फिर आप लोग हमें बताएं कि ये कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय।